Hello friend, welcome to our channel Solution. इसके पहले की वीडियो में हमने बात किया था यूनिट फाइव के मेन हेडिंग के बारे में, that was drug acting on central nervous system, और स्पेसिफिकली अगर आप बात करेंगे तो एंटीसाइकोटिक ड्रग के बारे में हमने बात किया था। उसी टॉपिक के अगले पार्ट की ओर बढ़ते हुए आज हम बात करने वाले हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग के बारे में। तो हमेशा की तरह सबसे पहले हम अपने टॉपिक के मीनिंग को एक सिंपल वे में समझ लेते हैं कि ये टॉपिक कहना क्या चाह रहा है और इसके अंदर हम कौन कौन से पॉइंट के बारे में स्टडी करने वाले हैं। फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी टॉपिक को समझना। एंटीसाइकोटिक ड्रग कहने का मतलब ऐसे ड्रग से है जो कि साइकिक कंडीशन को मेंटेन कर करके वापस से उस पर्टिकुलर पर्सन की नॉर्मल लाइफ या नॉर्मल ट्रैक पे लेकर के आने का काम करते हैं। सबसे पहले ये जान लेना भी बहुत जरूरी हो जाता है कि नॉर्मल प्रोसेस क्या होता है या नॉर्मल फंक्शन क्या होता है हमारे ब्रेन का या मेंटल एबिलिटी का। नॉर्मल फंक्शन ऑफ ब्रेन कहने का मतलब यह है कि जब हमारा ब्रेन कभी भी किसी दो चीजों में इजीली डिफरेंशिएट कर सकता है, रियलिटी क्या है, फेक क्या है, what is existing, what is non existing, इन दोनों में इजीली डिफरेंशिएट कर सकता है और साथ ही साथ किसी भी चीज को सोचने समझने की, एक्सप्रेस करने की, अपने आप को एनर्जेटिक मोटिवेट करने की एबिलिटी रखता हो, that is called simply a normal physiological function of brain. Due to some reason, चाहे वो पर्सनल हो, सोशल हो या तो फिजियोलॉजिकल हो, एनाटॉमिकल हो, इनकी कारण से ब्रेन की नॉर्मल एक्टिविटी अल्टर हो जाती है और पर्टिकुलर पर्सन के बिहेवियर में किसी तरह की सडन चेंजेस होने लग जाते हैं। तो ऐसे पेशेंट को हम कहते हैं साइकिक पेशेंट। तो ऐसे ड्रग जो कि इसी पेशेंट के साइकिक बिहेवियर को हटा करके या उनको ठीक करके वापस से नॉर्मल रूटीन लाइफ में जैसा कि वो पहले हुआ करता था लेकर आने का काम करे, तो ऐसे ड्रग को हम कहते हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह होती है कि ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से वो नॉर्मल लाइफ से हट करके एबनॉर्मल बिहेव करने लग जाता है और हमारे ड्रग कैसे वापस उस कंडीशन को ठीक करके नॉर्मल लाइफ में लेकर के आते हैं, क्योंकि यहीं पे छिपा हुआ है आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। सबसे पहला काम ये है कि सबसे पहले जानें कि वो उसमें होता क्या है। फ्रेंड, जैसा कि हमने बात किया था जब हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पहले टॉपिक के बारे में बात कर रहे थे, तो ऑल सारे ड्रग जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे काम करते हैं वो या तो वोल्टेज सेंसिटिव आयन चैनल को या तो आपके लिगेंड सेंसिटिव आयन चैनल को अल्टर करके अपना एक्शन शो करते हैं। और उसमें आपने एक बार और देखा था कि न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन क्या होता है। न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन के बारे में हमने ये भी बताया कि कैसे एक प्रीसिनेप्टिक से प्रीसिनेप्टिक न्यूरॉन से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होकर के पोस्ट सिनेप्टिक रिसेप्टर पे प्रेजेंट अपने रेस्पेक्टिव बाइंडिंग साइट पे बाइंड होकर के अपने एक्शन को शो करते हैं। इन सम केस कभी कभी ऐसा होता है कि जो न्यूरोट्रांसमीटर हैं जैसे डोपामीन है, एसिटाइलकोलिन है, एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स वगैरह हैं, इनके जो सिक्रीशन रेट है वो ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण से उस पर्टिकुलर एक्सेंट की एक्साइटमेंट हो जाती है, इसके कारण से कुछ ना कुछ एबनॉर्मेलिटीज होती है। तो हमारे जो ड्रग हैं वो बेसिकली इन्हीं फाइव एच टी हिस्टामिन के कारण से, सीरोटोनिन की वजह से, डोपामिन को, एसिटाइलकोलिन को, एड्रेनलिन को, इन्हीं के लेवल को बैलेंस करके अपना एक्शन शो करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक स्पेसिफिक ड्रग क्लास की, that is antipsychotic drug की और उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। सबसे पहले हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन की कि अगर हम एंटीसाइकोटिक ड्रग को क्लासीफाई करना चाहें तो कैसे और किन किन पार्ट्स में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक्चुअली देखा जाए तो एंटीसाइकोटिक ड्रग को जनरेशन के हिसाब से दो जनरेशन में डिवाइड किया, क्लासीफाई किया गया है। पहला है फर्स्ट जनरेशन और दूसरा है सेकंड जनरेशन। लेकिन अगर हम उनको उनके पोटेंसी के हिसाब से क्लासीफाई करना चाहें तो एक क्लास को दो सब क्लास में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट जनरेशन एंटीसाइकोटिक ड्रग, लेकिन जो लो पोटेंसी वाले होते हैं और लो पोटेंसी होने वाले ड्रग के कारण से इनका जो यूज है वो as compare to high potency drug के कारण से थोड़ा सा कम है। लो पोटेंसी या हाई पोटेंसी कहने का मतलब यह है कि इन ड्रग का डोपामिन डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक करने की पोटेंसी कितनी है, एबिलिटी कितनी है, इन दोनों के हिसाब से उनको लो पोटेंसी या हाई पोटेंसी नाम दिया गया है। क्योंकि हमने पहले इसके वीडियो में और भी बताया है कि अगर कभी किसी क्लासिफिकेशन के, किसी ड्रग के या किसी कंडीशंस के मोर देन एक मोर देन वन नाम होते हैं, नेम होते हैं, तो वो क्लास, वो क्लासिफिकेशन, वो सब्सटेंस या वो टॉपिक अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि हमने बात किया था फर्स्ट जनरेशन की, तो फर्स्ट जनरेशन चाहे वो लो पोटेंसी हो चाहे वो हाई पोटेंसी हो, इन दोनों को कंबाइंड रूप से कहते हैं कन्वेंशनल या टिपिकल एंटीसाइकोटिक ड्रग। तो ये जो दो और नाम हैं, कन्वेंशनल या टिपिकल, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में इनके फर्स्ट जनरेशन के नाम से ना पूछ करके एम सी क्यूज के फॉर्म में टिपिकल या ट्रेडिशनल एंटीसाइकोटिक ड्रग के बारे में पूछा जा सकता है। सो बी केयरफुल कि इनके दो नाम और हैं। चलिए इनके एग्जाम्पल के बारे में अगर हम बात करेंगे तो जो ऐसे ड्रग हैं जो कि फर्स्ट जनरेशन लो पोटेंसी वाले ड्रग हैं, इनके नाम हैं क्लोरप्रोमाजीन और प्रोक्लोरप्रोमाजीन और थायोरिडाजिन। ये तीन ड्रग हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है, और भी ड्रग हैं पर हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट ड्रग को कोट किया है। इन तीनों एग्जांपल में जो क्लोरप्रोमाजीन है ये अपने आप में इंपॉर्टेंट ड्रग है क्योंकि इसकी utility as compare to other drug ज्यादा है, तो इसलिए इसके कारण से मैकेनिज्म एक्शन लिखने के लिए आपको इस ड्रग के बारे में दिया जा सकता है, यानी कि शॉर्ट नोट में क्वेश्चन आ सकता है, write short note and mechanism action of chlorpromazine. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्लासिफिकेशन की, that is also first generation antipsychotic drug, लेकिन ये अब हाई पोटेंसी का है। तो इसके एग्जांपल हैं फ्लूफेनाजीन, हेलोपेरिडोल और पीमोजाइड। यहाँ पे हमने यहाँ भी हेलोपेरिडोल को अंडरलाइन किया हुआ है, ये भी एक इंपॉर्टेंट ड्रग है और इसके नाम से आपको इसके मैकेनिज्म के बारे में पूछा जा सकता है, या अगर आप किसी दूसरे कॉम्पिटिशन एग्जाम में बैठेंगे तो आपको ड्रग का नाम देकर के इसकी कैटेगरी या इसके यूज के बारे में पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से। तो अभी तक हमने देखा first generation, now next class is second generation antipsychotic drug. इसका दूसरा नाम है एटिपिकल एंटीसाइकोटिक ड्रग। चूंकि पहले वाले का टिपिकल नाम था, this is called atypical antipsychotic drug. Second generation के जो एग्जांपल हैं वो हैं एरिपिप्राजोल, क्लोजापिन और पालीपेरिडोन। ये तीन ड्रग हैं, और भी ड्रग हैं, हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट यूज किया है, ये ड्रग इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक बात और इंपॉर्टेंट है जिसे हमने यहाँ पे नोट के फॉर्म में दिया हुआ है। फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन में जैसा कि आप जानते हैं, फर्स्ट जनरेशन कहने का मतलब है कि ऐसे ड्रग हैं जो कि ओल्डेस्ट ड्रग हैं, जो पहले डिस्कवर किए गए थे, उनके बारे में पहले काम हुआ है। उसके बाद सेकंड जनरेशन का मतलब है कि उसमें कुछ जो भी कमियां रही होंगी, जो उसमें लिमिटेशन रही होंगी, उनको ओवरकम करके नया जनरेशन के बारे में डिवाइड किया गया है, मतलब they are advance than first generation. लेकिन इनमें कुछ दो चीजें याद रखने लायक हैं। पहला चीज, इनका एक्शन तो फर्स्ट जनरेशन से थोड़ा सा ज्यादा अच्छा और एक्सेप्टेबल है, लेकिन इसके साइड इफेक्ट भी कुछ हैं। जो सेकंड जनरेशन के ड्रग हम यूज करते हैं, ये देखने को मिला है इनके साथ कि ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर भी कॉज करते हैं। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, या ऐसे कह सकते हैं मेटाबॉलिक साइड इफेक्ट कॉज करते हैं। मेटाबॉलिक साइड इफेक्ट कहने का मतलब है कि किसी भी बॉडी के नॉर्मल मेटाबॉलिक फेज को ये डिस्टर्ब कर सकते हैं और डिस्टर्ब करने की वजह से हमें उससे कुछ पॉसिबल साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे कोट किया है डायबिटीज, वेट का इंक्रीज हो जाना, साथ ही साथ हाइपर कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी बढ़ जाना, कोलेस्ट्रॉल के लेवल का ब्लड में इंक्रीज हो जाना इनके पॉसिबल मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हैं। डायबिटीज के बारे में आप जानते हैं कि प्रॉपर ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म या सेल के द्वारा यूज ना होने की वजह से, इंसुलिन या इंसुलिन की कमी की वजह से ग्लूकोज का लेवल हमारे ब्लड में रह जाता है, जो कि एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर का एग्जांपल है। अगर आप बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल के इंक्रीज होने की वजह से, तो वो भी कोलेस्ट्रॉल का प्रॉपर मेटाबॉलिज्म ना होने की वजह से कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी बढ़ेगा और हमारा ब्लड बॉडी का वेट भी बढ़ने लगेगा। So friends, this was the important consequence या important point regarding the classification of antipsychotic drug. अगर हम बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो इसका मतलब क्या होता है? किसी भी ड्रग का काम करने का तरीका क्या है, ये उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कहलाता है। क्योंकि हमने स्टार्टिंग में आपको एक ब्रीफ किया कि कई सारे ड्रग के कई मैकेनिज्म हो सकते हैं, तो आज हम बात कर रहे हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग की। तो एंटीसाइकोटिक ड्रग का जो मैकेनिज्म दिया हुआ है वो उसमें कई सारे मैकेनिज्म दिए गए हैं, जैसे डोपामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके, सेरोटोनिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके, कोलिनर्जिक रिसेप्टर को ब्लॉक करके, एड्रेनर्जिक रिसेप्टर को ब्लॉक करके, हिस्टामिनिक रिसेप्टर को ब्लॉक करके। लेकिन इनमें से जो लास्ट के तीन है, कोलिनर्जिक, एड्रेनर्जिक और हिस्टामिनिक रिसेप्टर को ब्लॉक करके, इनके बारे में ज्यादा कोई एविडेंस या डिटेल जानकारी अवेलेबल नहीं है। आज का जो क्लासिफिकेशन और आज का जो मैकेनिज्म हमने यहाँ पे लिया हुआ है व्हाइट बोर्ड में, इसे हमने रेफरेंस के फॉर्म से लिया हुआ है लिपिनकॉट की बुक से। तो आज का जो टॉपिक है this is taken from Lippincott. अब हम बात करने वाले हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को समझने से पहले हमको एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फंक्शन को समझना होगा न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में। आपको मालूम है न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं? Neurotransmitter are those substance, those chemicals which can transmit the signal in the form of nerve impulse. These are known as neurotransmitters. अगर हम बात करते हैं साइनेप्स की, तो साइनेप्स मतलब होता है जंक्शन, जहां पे दो नर्व आपस में मिल रहे होते हैं। आपस में मिल तो रहे हैं लेकिन कभी एक दूसरे को फिजिकली टच नहीं करते। तो अगर हम उनके नाम के बारे में बात करेंगे स्ट्रक्चर के हिसाब से, तो उस जंक्शन के पहले के नर्व, this is junction, ये इसके पहले का नर्व है, तो ये कहलाता है प्री साइनेप्टिक नर्व।
इस जंक्शन के बाद का जो नर्व है वो कहलाता है पोस्ट सिनेप्टिक नर्व। तो जो न्यूरोट्रांसमीटर है उनका क्राइटेरिया भी हमने वीडियो में अपलोड किया है, उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली न्यूरोट्रांसमीटर को प्री सिनेप्टिक नर्व इंपल्स पे प्रेजेंट होना चाहिए। तो अगर हमने यहाँ पे बात किया है एंटीसाइकोटिक ड्रग की और हम बात करने वाले हैं मैकेनिज्म की, तो उसमें मैकेनिज्म कहता है drug which block the dopamine receptor in brain, या स्पेसिफिकली अगर हम बात करेंगे तो D two dopamine two receptor को ब्लॉक करके बात करते हैं। डोपामिन के पांच रिसेप्टर होते हैं, पांच टाइप डी वन से लेकर के डी फाइव तक, लेकिन जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है वो स्पेसिफिकली डी टू पे काम करते हैं। तो अगर कोई स्टिमुलस आता है तो ये डोपामिन अपने रिस्पेक्टिव वेसिकल से रिलीज होकर के प्री साइनेप्टिक से थ्रू एक्सोसाइटोसिस और कैल्शियम के इन्वर्ट के कारण से स्टिमुलेट होकर के प्री साइनेप्टिक से पोस्ट साइनेप्टिक में पहुंचते हैं। पोस्ट साइनेप्टिक रिसेप्टर पे इनके बाइंडिंग साइट प्रेजेंट है, जिसे को हम रिसेप्टर कहते हैं, या इन्हीं को सिंपली कई बुक में डोपामिन रिसेप्टर के नाम से डिनोट किया गया है। तो ये डोपामिन रिलीज होने के बाद अपने रिस्पेक्टिव रिसेप्टर पे बाइंड होते हैं और उस रिसेप्टर के बाइंड होने के बाद बनता है ड्रग रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे ड्रग यानी कि ये न्यूरोट्रांसमीटर है, तो न्यूरोट्रांसमीटर रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनेगा, तो वो रिसेप्टर जाकि जिसके ऊपर से वो बाइंड हुआ है उससे रिलेटेड फिजियोलॉजिकल फंक्शन यानी कि बायोलॉजिकल एक्शन स्टार्ट होंगे। क्योंकि हमको डोपामिन को यहाँ पे ब्लॉक करना है इसलिए हम बात करते हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग की। तो जब हम एंटीसाइकोटिक ड्रग देंगे तो ये एंटीसाइकोटिक ड्रग डोपामिन के साथ कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर का काम करेगा, यानी कि एक बाइंडिंग साइट यहाँ पे है, ये डोपामिन है और ये हमारा एंटीसाइकोटिक ड्रग है, दोनों इसको कॉम्पीट करेंगे ताकि वो उस जगह को जाकर के एक्सेप्ट करें या उस जगह को ऑक्यूपाई कर सकें। क्योंकि दोनों में एक ही बाइंड की बाइंडिंग जगह को लेने के लिए कॉम्पिटिशन हो रहा है, that's why it is known as a competitive inhibitor. तो एंटीसाइकोटिक ड्रग की पोटेंसी इसकी तुलना में ज्यादा होगी, तो इसलिए एंटीसाइकोटिक ड्रग उस रिसेप्टर पे जाकर के बाइंड हो जाएगा, और जब ये ड्रग वापस आना चाहेगा यानी कि डोपामिन जब आकर के बाइंड होना चाहेगा तो ये बाइंड नहीं होगा, क्योंकि इस एंटीसाइकोटिक ड्रग ने ऑलरेडी उस बाइंडिंग साइट को ऑक्यूपाई कर लिया है। सो यहाँ पे डोपामिन की अवेलेबिलिटी हमको नहीं मिलेगी और इस तरह से कह सकते हैं कि जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है इन्होंने डोपामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपना एक्शन शो किया। कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर में बात एक चीज और ध्यान रखने वाली है कि जब कभी डोपामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करने वाला ड्रग एंटीसाइकोटिक ड्रग है और हम इसके एक्शन को वापस से जीरो करना चाहते हैं, यानी कि एंटीसाइकोटिक ड्रग के एक्शन को क्लियर करना चाहते हैं, तो हमको ऐसे ड्रग देने पड़ेंगे जो कि इससे यानी कि एंटीसाइकोटिक ड्रग से ज्यादा पोटेंशिएट किए हों, या तो ऐसे ड्रग देने पड़ेंगे जो कि डोपामिन के लेवल को इंक्रीज करता हो, जैसे कि लीवोडोपा या कार्बिडोपा, तो वो वापस से डोपामिन के लेवल को इंक्रीज करना स्टार्ट कर देंगे। तो ये कुछ basic important mechanism of action थे। क्योंकि यहाँ पे एक बार हमने और भी लिखा हुआ है डी टू रिसेप्टर, तो जैसा बताया कि डोपामिन के तो पांच टाइप के रिसेप्टर होते हैं, सब टाइप होते हैं, लेकिन हमारा जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है वो डी टू रिसेप्टर को बेसिकली बाइंड करके अपना एक्शन शो करता है। चलिए उसी डायग्राम को समझ लेते हैं बेसिक पॉइंट के हिसाब से कि हमने डायग्राम को पॉइंट में कैसे कन्वर्ट किया है। उसके पहले का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि डोपामिन रिसेप्टर ब्लॉकर, इसमें खास बात क्या है कि all first generation plus most of the second generation के ड्रग को इंक्लूड किए गए हैं। तो जितने भी फर्स्ट जनरेशन के ड्रग हैं वो इसी मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए अपना एंटीसाइकोटिक ड्रग देते हैं। और काफी सारे, not all but काफी सारे जो सेकेंड जनरेशन के ड्रग हैं वो इसी डोपामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपना एक्शन शो करते हैं। सेकेंड जनरेशन में कुछ ड्रग ऐसे भी हैं जो सेरोटोनिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपना एक्शन शो करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, ability is based on ability to block D two receptor. किसी भी एंटीसाइकोटिक ड्रग की एक्शन की एबिलिटी या पोटेंसी इस बात पे डिपेंड करती है कि वो कितना ज्यादा डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कर सकता है। तो इसकी ability is directly proportional to the blocking capacity of the for the D two receptors. अब हम बात करेंगे एक्शन के बारे में। तो जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है उसका एक्शन है, उसके एक्शन को ब्लॉक करने के लिए यानी कि एंटागोनिस्ट इफेक्ट शो करने के लिए क्या करना होगा। अगर आप ऐसे ड्रग को देते हैं कि जो जो कि उस पर्टिकुलर साइट पे, पोस्टसिनेप्टिक साइट पे डोपामिन के सिंथेसिस या रिलीज को इंक्रीज करते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली एंटीसाइकोटिक ड्रग के एक्शन को कम कर देंगे। एग्जांपल के लिए बात करते हैं तो लिवोडोपा, जिसको आगे जाकर के आप पार्किंसन के टॉपिक में समझेंगे या आप अभी समझना चाहते हैं तो इसके ऊपर हमने दो एनिमेटेड वीडियो ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं, आप वो भी चैनल से देख सकते हैं। दूसरा कि अगर हम कोई ऐसे ड्रग देते हैं जो कि डोपामिन की मिमिक करे पोस्ट सिनेप्टिक बाइंडिंग साइट पे, तो वो भी आपके एंटीसाइकोटिक ड्रग के एक्शन को कम कर सकता है। एग्जांपल की अगर आप बात करते हैं तो है एग्जांपल ब्रोमोक्रिप्टिन, ये डोपामिन का मिमिक करने का काम करता है। और अगर हम बात करते हैं इस जो ड्रग है, एंटीसाइकोटिक ड्रग है, इनके बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन पे क्या क्या इफेक्ट होता है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सी एन एस की। अगर ये ड्रग दिया जाता है तो ऐसे जो ये सारे जो इफेक्ट हैं वो ऐसे पर्सन के लिए हैं जो कि साइकिक कंडीशन में है। नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए क्या सिम्टम होंगे हमने यहाँ पे इनको इंक्लूड नहीं किया। तो ऐसे पर्टिकुलर पर्सन को जिनको एंटीसाइकोटिक ड्रग दिया गया है जो कि पहले साइकिक कंडीशन में थे, उनके ऊपर सी एन एस का क्या इफेक्ट देखने को मिलता है। This drug can decrease the irrational behaviour. ये ड्रग उनके इरेशनल बिहेवियर को डिक्रीज कर सकते हैं। इरेशनल बिहेवियर कहने का मतलब है जो एबनॉर्मल बिहेवियर था, उनका जो एक्सप्रेसिव या एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्स था, उसको ये रिड्यूस करके उनको वापस से नॉर्मल कंडीशन पे लेकर के आने का काम करते हैं। दूसरा है एग्रीगेशन को ये कम करते हैं। रिड्यूस करने का मतलब है कि एग्रीगेशन, जो उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन था, एग्रीगेशन था, एक्साइटमेंट था, इनको वो कम करके वापस से नॉर्मल लाइफ में लाने की प्रयास करते हैं। ये ड्रग का मैकेनिज्म है। दूसरा क्या कहता है, they decrease the disturbed thought. जो एंटीसाइकोटिक ड्रग हैं वो डिस्टर्ब थॉट को कम करते हैं। डिस्टर्ब थॉट को कम करते हैं कहने का मतलब है कि थॉट को नॉर्मलाइज करते हैं। डिस्टर्ब थॉट के बारे में हमने पहले वीडियो में बताया हुआ है। वो डिसाइड नहीं कर पाएगा कि उसको क्या करना है, लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, कब अपना एक्सप्रेशन चेंज करना है, कब खुशी के मौके पे स्माइल करना है, कब गम के मौके पे सैडनेस दिखाना है, वो एक्सप्रेशन लेस हो जाएगा। This is called disturb thought. वो कुछ भी समझा नहीं पाएगा, समझ नहीं पाएगा। उसके बाद है एंजाइटी और हाइपर एक्टिविटी को भी एंटीसाइकोटिक ड्रग रिड्यूस करेंगे, एंजाइटी के लेवल को कम करेंगे, जो हाइपर एक्साइटमेंट शो कर रहा था बिहेवियर उसको भी नॉर्मल में लेकर के आने का प्रयास करेंगे। ये जो इफेक्ट हमने देखे ये देखे हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे। उसके बाद हम बात करते हैं लोकल एनेस्थेटिक की। तो ये जो एंटीसाइकोटिक ड्रग हैं वो लोकल एनेस्थेटिक के जैसा भी काम करते हैं, हालांकि उनकी एक्सेप्टेबिलिटी उतनी नहीं है क्योंकि ये इरिटेशन कॉज करते हैं। खास करके अगर आप ड्रग के बारे में बात करेंगे तो क्लोरप्रोमाजिन को as a local anaesthetic use किया जा सकता है, बट हमने ज्यादा यूज नहीं करते, ये साफ साफ बुक में लिखा हुआ है क्योंकि ये इरिटेशन कॉज करता है। अगला है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे ये क्या इफेक्ट शो करेगा। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे ये हाइपोटेंशन कॉज करता है, यानी कि ब्लड प्रेशर को कम करता है एक मॉडरेट डोज पे। अगर डोज ज्यादा हो जाएगा तो ये हार्ट को डिप्रेस कर देगा और इससे कार्डियक अरेस्ट भी आ सकते हैं। अगला हम बात करते हैं एंडोक्राइन पे, तो ये एंडोक्राइन पे काफी डिफरेंट इफेक्ट शो करेंगे। ये प्रोलैक्टिन के सिक्रेशन को इंक्रीज करते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हार्मोन है ब्रेस्ट से मिल्क के सिक्रेशन करने के कारण से। तो इसका जो साइड इफेक्ट ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जीपेट में कि hyper secretion of prolactin can cause gynaecomastia, या तो आप बोल सकते हैं इनलार्जमेंट ऑफ ब्रेस्ट, जिसके कारण से जो गैलेक्टोयूरिया होगा, इसमें मतलब ये है कि मिल्क का सिक्रेशन ज्यादा होगा, मिल्क ड्रॉप बाय ड्रॉप के फॉर्म में एक्सेसिव सिक्रेट होता रहेगा। ये उसके कुछ साइड इफेक्ट हैं, खासकर गायनेकोमास्टिया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं एडवर्स इफेक्ट की, तो अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन ऐसे एंटीसाइकोटिक ड्रग ले रहा है तो उसके क्या क्या पॉसिबल एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं। एडवर्स इफेक्ट बहुत ही सिंपल है, जिनको आप ऑर्गन के हिसाब से भी जस्टिफाई कर पाएंगे। पहला है ड्राउसीनेस। अगर सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे काम कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो थोड़ा सा सप्रेस या सेडेटिव इफेक्ट देने का काम करेगा। यहाँ पे एक चीज और ऐड करना चाहेंगे कि ये जो सेडेटिव इफेक्ट पहले शो करेगा उसके बाद में एंटीसाइकोटिक इफेक्ट शो करेंगे। सेडेटिव ड्रग के कारण से इनके टॉलरेंस होने की संभावना है, सेडेटिव इफेक्ट टॉलरेट हो जाएगा लेकिन एंटीसाइकोटिक इफेक्ट टॉलरेट नहीं टॉलरेंस नहीं हो पाएगा। उसके बाद बात करते हैं लिथार्जी की, तो पर्टिकुलर पर्सन थकावट सा फील करेगा, थका थका सा महसूस करने लगेगा। अगला है कंफ्यूजन, वो कंफ्यूजन के स्टेट में रहेगा, थोड़ा सा कंफ्यूज रहेगा, क्योंकि कोई पर्टिकुलर पर्सन अगर लिथार्जी के केस में है, ड्राउसीनेस के केस में है, तो थोड़ा सा उसको कंफ्यूजन होता ही है, जैसा कि हमने सेडेटिव हिप्नोटिक केस में आपको बताया था। उसके बाद ब्लड प्रेशर डाउन हो जाएगा, पाल्पिटेशन होगा, थोड़ी सी कपकपी नजर आएगी आपको, हाथ में हल्का सा जर्किंग मूवमेंट होने लगेगा, माउथ ड्राई हो जाएगा, चूंकि हमने पहले कहा कि कई सारे एंटीसाइकोटिक ड्रग हैं जो एंटीकोलिनर्जिक ड्रग के इफेक्ट में काम करते हैं, तो कोलिनर्जिक सिस्टम को ब्लॉक करने की वजह से जितने भी सिक्रीशन है बेसिकली आपके स्वेटिंग ग्लैंड, सलाइवा ग्लैंड, इनको ये रिड्यूस करेगा और इसको रिड्यूस करने की वजह से उनका सिक्रेशन कम होगा और उसके कारण से मुंह सूखने लगेगा और उसके कारण से स्लर्ड स्पीच होगी, मुंह सूखने की वजह से जो आपकी बातें हैं वो लड़खड़ाने लगेंगी। तो ये उसके पॉसिबल साइड इफेक्ट हैं। इसके बाद है आपका ब्लर्ड विजन भी होगा, क्योंकि लैक्राइमल फ्लूइड सिक्रीट होंगे, कम होंगे सिक्रीट होना, तो आपकी आंखों में कुछ धुंधला धुंधला दिखने लगेगा, that is called a blurred vision. So friends, आज के इस वीडियो में हमने बात किया था possible classification of antipsychotic drug with their respective classification, their example, mechanism of action as important, that is dopamine receptor blocker के बारे में। एक मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका और भी है, that is blocking of serotonin receptor. इसका भी प्रिंसिपल वही है कि ये ड्रग सेरोटोनिन रिसेप्टर को, फाइव एच टी रिसेप्टर को ब्लॉक करके उनके एक्शन को इनहिबिट करते हैं। क्योंकि वो उतना एक्सेप्टेड पैरामीटर नहीं है और उसके बारे में कोई ज्यादा डिटेल जानकारी नहीं है और एज इंपॉर्टेंट ये है हमारा डोपामिन रिसेप्टर ब्लॉकर, तो हमने एक मिनिमाइज करते हुए टॉपिक को आज के वीडियो में डोपामिन रिसेप्टर ब्लॉकर को as a main mechanism of action इंक्लूड किया हुआ है। तो आज का टॉपिक लिपिनकॉट से है। फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप लिपिनकॉट में रिफर कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. अगले वीडियो में हम बात करेंगे आपके टॉपिक का कोई अगला पॉइंट। Thank you again.